Hello guys, welcome to our YouTube channel study with aim. आज मैं आप सभी के लिए लेके आई हूँ आगामी VDO VPDO Exam के लिए हिंदी के टॉप 80 क्वेश्चंस जो आपके उत्तराखंड पुलिस, पटवारी, लेखपाल, बंदी रक्षक, LDC and other one day exam के लिए भी इम्पॉर्टेंट है। तो आप सभी लोग हमारी इस वीडियो को स्टार्टिंग से लेकर एंड तक जरूर देखें। वीडियो स्टार्ट करते हैं। वीडियो स्टार्ट करने से पहले जिन लोगों ने अभी भी हमारे YouTube channel study with aim को सब्सक्राइब नहीं किया है वो सब्सक्राइब कर लें। साथ ही साथ बगल में जो बेल आइकन दिख रहा है इसे भी प्रेस कर लें ताकि हम कोई भी वीडियो डालते हैं तो उसका नोटिफिकेशन आपके पास जल्द से जल्द पहुंच जाए। आप सभी लोग हमारे टेलीग्राम चैनल को भी ज्वाइन कर सकते हैं। अराउंड 5.7 के यहाँ पे सब्सक्राइबर्स हो चुके हैं। सुबह 10 बजे और शाम 8 बजे यहाँ पे क्विज का आयोजन भी कराया जाता है। मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस दे रहे हैं आप सभी को यहाँ पे क्विज के रूप में, तो आप चाहें तो हमारे टेलीग्राम चैनल को भी ज्वाइन कर सकते हैं। लिंक आपको उसका डिस्क्रिप्शन बॉक्स में प्रोवाइड करा दिया जाएगा। बढ़ते हैं आज की वीडियो की ओर। इस सीरीज़ का पहला क्वेश्चन है, निम्नांकित में पुल्लिंग शब्द है। देखिए इनमें से पुल्लिंग शब्द है आपका बुढ़ापा, ऑप्शन डी आपका यहाँ पे बिल्कुल राइट आंसर है। अगला देखिए, पुरुष शब्द में कौन सी संज्ञा है? पुरुष शब्द में संज्ञा है जातिवाचक संज्ञा, ऑप्शन डी आपका यहाँ पे राइट आंसर है। अगला क्वेश्चन देखिए, अगला है, मैं घर पहुंचा कि पानी बरसने लगा और पानी इतना बरसा कि ठंड बढ़ गई। तो इस वाक्य में संयुक्त वाक्य है। देखिए ऑप्शन सी आपका यहाँ पे राइट आंसर है, ये आपका संयुक्त वाक्य हो जाएगा। अगला देखिए, जीवनअपि का संधि विच्छेद है। जीवनअपि का संधि विच्छेद होता है जीवन धन अपि, ऑप्शन बी आपका यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा। अगला देखिए, अगला क्वेश्चन है, किस शब्द में दिग्गु समास नहीं है? किसमें दिग्गु समास नहीं है ये आपको बताना है। देखिए दिग्गु समास नहीं है पीताम्बर शब्द में, ऑप्शन डी आपका यहाँ पे बिल्कुल सही आंसर है। अगला देखिए, अगला क्वेश्चन है, उपयुक्त उत्तर देना है, उद्धव का ना लेना ना माधव का देना। तो इसमें उपयुक्त उत्तर हो जाएगा सब झमेलों से अलग रहना, ऑप्शन ए आपका यहाँ पे बिल्कुल सही आंसर है। अगला क्वेश्चन देखिए, अंडे का शहजादा मुहावरे का अर्थ है। देखिए अंडे का शहजादा मुहावरे का अर्थ होता है अनुभवहीन, जिसके पास कोई अनुभव ना हो। ऑप्शन सी आपका यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा। अगला देखिए, निम्नलिखित में से कौन सा कथन सत्य है? इनमें कौन सा कथन सत्य है ये बताना है। तो देखिए दोहा व सोरठा के तृतीय चरण में तेरह तेरह मात्राएं होती है। दूसरा है देहा दोहा व सोरठा के प्रथम चरण में तेरह तेरह मात्राएं होती हैं। दोहा व सोरठा के द्वितीय चरण में तेरह तेरह मात्राएं होती हैं। तो उपयुक्त में से कोई भी कथन आपका सत्य नहीं है।
कोई भी सत्य नहीं है, तो ऑप्शन डी आपका यहाँ पे करेक्ट आंसर हो जाएगा। अगला देखिए, हिंदी वर्णमाला में अयोगवाह वर्ण है। इसमें से अयोगवाह वर्ण है आपका अह और अंग और अह। ऑप्शन ए आपका यहाँ पे बिल्कुल सही आंसर है। अगला देखिए, ज्ञ किसके मेल से बना है? ज्ञ बना होता है ज और य के मेल से। ऑप्शन सी आपका यहाँ पे करेक्ट आंसर हो जाएगा। अगला देखिए, अर्ध विराम चिन्ह का रूप है। देखिए अर्ध विराम चिन्ह ये होता है। ऑप्शन डी आपका यहाँ पे बिल्कुल सही आंसर है। अगला देखिए, गुरुत्व शब्द में कौन सी संज्ञा है? गुरुत्व शब्द में भाववाचक संज्ञा है। ऑप्शन डी आपका यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा। अगला देखिए, अगला क्वेश्चन है, प्रेस प्रतिनिधि शब्द है। प्रेस प्रतिनिधि शब्द है शंकर शब्द। ऑप्शन सी आपका यहाँ पे सही आंसर हो जाएगा। अगला देखिए, देवनागरी लिपि का विकास डैश से हुआ। देवनागरी लिपि का विकास हुआ है ब्राह्मी लिपि से। ऑप्शन सी आपका यहाँ पे बिल्कुल राइट आंसर है। अगला देखिए, अनुग्रह शब्द का विलोम है। अनुग्रह शब्द का विलोम है विग्रह। ऑप्शन डी आपका यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा। गाइज वीडियो पसंद आ रही तो वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा। चैनल पे नए हैं तो हमारे YouTube channel study with aim को ज़्यादा से ज़्यादा सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। इसके अलावा देखिए, वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए अपने दोस्तों के साथ, अपने व्हाट्सएप ग्रुप्स में। अगला देखिए, पर्वत शब्द का कौन सा शब्द पर्यायवाची नहीं है? पर्याय पर्वत शब्द का पर्यायवाची नहीं है अम्बुधि। ऑप्शन ए आपका यहाँ पे राइट आंसर है। अगला क्वेश्चन देखिए, तूफानों के बीच रिपोर्ताज के लेखक का नाम है। तूफानों के बीच रिपोर्ताज के लेखक हैं रांगेय राघव। ऑप्शन सी आपका यहाँ पे बिल्कुल सही आंसर है। अगला देखिए, किसी ध्वनि के उच्चारण में नासिका से अधिक और मुख से कम सांस बाहर निकलती है, तो ये ध्वनि है अनुनासिक ध्वनि। ऑप्शन सी आपका यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा। अगला देखिए, बीभत्स रस का स्थायी भाव है। बीभत्स रस का स्थायी भाव है जुगुप्सा। ऑप्शन डी आपका यहाँ पे राइट आंसर है। अगला देखिए, शेखर एक जीवनी किस प्रकार की रचना है? शेखर एक जीवनी ये है आपकी उपन्यास, एक उपन्यास है ये। ऑप्शन ए आपका यहाँ पे करेक्ट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए, वीडियो पसंद आ रही तो वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा। चैनल पर नए हैं तो हमारे YouTube channel study with aim को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। इसके अलावा देखिए, आपको कमेंट करके बताना है कि आउट ऑफ 80 आपके कितने क्वेश्चन करेक्ट थे। अगला देखिए आपका स्वर कितने, स्वर के कितने भेद होते हैं? स्वर के भेद होते हैं तीन भेद। ऑप्शन बी आपका यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा। अगला देखिए, प वर्ग का उच्चारण होता है। प वर्ग का उच्चारण होता है ओष्ठ से। ऑप्शन बी आपका यहाँ पे राइट आंसर है। अगला देखिए, वाक्य में क्षण भर ठहराव के लिए प्रयुक्त चिन्ह है। वाक्य में क्षण भर ठहराव के लिए प्रयुक्त चिन्ह है अल्प विराम। ऑप्शन ए आपका यहाँ पे राइट आंसर है। अगला देखिए, और से पहले किस चिन्ह का प्रयोग नहीं होता है? और से पहले प्रयोग नहीं होता है पूर्ण विराम, अल्प विराम, प्रश्नवाचक, सभी का नहीं होता है, तो उपयुक्त सभी। ऑप्शन डी आपका यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा। अगला देखिए, सूर्योदय शब्द में शब्द का संधि विग्रह है। सूर्योदय शब्द का संधि विग्रह होता है सूर्य धन उदय। ऑप्शन ए आपका यहाँ पे राइट आंसर है। अगला देखिए, उत्कृष्ट शब्द का विलोम है। उत्कृष्ट शब्द का विलोम है निकृष्ट। ऑप्शन बी आपका यहाँ पे करेक्ट आंसर है। अगला देखिए, अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा शब्द शुद्ध है? इनमें से शुद्ध शब्द है आपका अभिषेक। ऑप्शन ए आपका यहाँ पे राइट आंसर है। अगला देखिए, निम्नलिखित में विदेशज शब्द है। इसमें से विदेशज शब्द है अल आलपीन। ऑप्शन डी आपका यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा। वीडियो पसंद आ रही है तो वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा। देखिए कमेंट ज़रूर करना है आपके आज की ये वीडियो आपको कैसी लग रही है और आउट ऑफ 80 आपके कितने क्वेश्चन करेक्ट थे। जो लोग भी आपके आगामी VDO VPDO Exam की तैयारी कर रहे हैं उन लोगों से रिक्वेस्ट रहेगा कि हमारे YouTube channel study with aim को ज़्यादा से ज़्यादा सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा, वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर ज़रूर कीजिए। आप सभी के लिए इतनी क्लास यहाँ पे प्रोवाइड कराई जा रही है। सुबह नौ बजे आई थी एक क्लास, इसके बाद आपकी ग्यारह बजे आई, रात को आपकी एक घंटे की क्लास चलेगी, उसको भी आप ज्वाइन कर सकते हैं। इससे आपको आगामी VDO VPDO के लिए काफ़ी हेल्प मिलेगी। ये आपकी सारी रिविजनल क्लास चल रही हैं। इसके अलावा कंप्यूटर की भी क्लास चलाई जाएगी आपके लिए और करंट अफेयर्स, देखिए करंट अफेयर्स की क्लास चलाने वाले हैं आप सभी के लिए आगामी VDO VPDO Exam के लिए। तो आप सभी लोगों से रिक्वेस्ट रहेगा कि वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा आप शेयर कीजिए और चैनल पर नए हैं जिन लोगों ने अभी भी हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है उन सभी से रिक्वेस्ट रहेगा कि हमारे YouTube channel study with aim को ज़्यादा से ज़्यादा आप सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। अगला देखिए, यथ विधि का सही उत्तर बताइए। यथ विधि का सही उत्तर है विधि के अनुसार। ऑप्शन बी आपका यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा। अगला देखिए, उल्लास का सही विच्छेद चुनिए। उल्लास का सही विच्छेद होता है उतधन लास। ऑप्शन ए आपका यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा। अगला देखिए, मोहन नहीं आने वाला, यह किस प्रकार का वाक्य है? मोहन नहीं आने वाला, ये वाक्य है आपका नकारार्थक वाक्य। ऑप्शन डी आपका यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा। अगला देखिए, किए हुए को मानने वाला वाक्यांश के लिए एक शब्द है। किए हुए को मानने वाला वाक्यांश के लिए एक शब्द हो जाएगा आपका कृतज्ञ। ऑप्शन ए आपका यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा। देखिए ये मोस्ट इंपॉर्टेंट सिलेक्टेड क्वेश्चन आप सभी के लिए लेके आई हूँ मैं हिंदी के, जो आपके VDO VPDO Exam में आन, आने के चांसेस हैं। इसके अलावा देखिए आपका किसी भी उत्तराखंड का कोई भी एग्ज़ाम है, चाहे देखिए आपका बारह या तेरह में नायब तहसीलदार का एग्ज़ाम होने वाला है, उसके लिए भी ये क्वेश्चंस महत्वपूर्ण हैं। तो आप सभी लोग हमारी इस वीडियो को स्टार्टिंग से लेकर एंड तक जरूर देखिएगा। अगला देखिए, अगला क्वेश्चन है आपका, कंगाली में आटा गिला का अर्थ है। कंगाली में आटा गिला का अर्थ होता है अभाव की स्थिति में और हानि होना। ऑप्शन सी आपका यहाँ पे करेक्ट आंसर हो जाएगा। अगला देखिए, निम्न में एक शब्दालंकार नहीं है, इनमें से एक शब्दालंकार नहीं है उपमा अलंकार। ऑप्शन बी आपका यहाँ पे सही आंसर है। अगला देखिए, अगला क्वेश्चन है, छंद के विषय में कहा गया है। छंद के विषय में कहा गया है छंद वाक्यात्मक है। ऑप्शन सी आपका यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा। अगला देखिए, राम भक्त कवियों के काव्य में कौन सी भाषा प्रयुक्त हुई है? राम भक्त कवियों के काव्य में जो भाषा प्रयुक्त हुई है उसका नाम है अवधी और ब्रज भाषा। ए और सी, ए और बी दोनों हैं, तो ऑप्शन सी आपका यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा। अगला देखिए, निम्नांकित में से कौन सा रचनाकार उत्तराखंड का है? उत्तराखंड का रचनाकार है इसमें शेखर जोशी। ऑप्शन डी आपका यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए, निम्न काव्य पंक्तियों में कौन सा रस है? इन काव्य पंक्तियों में रस है, देखिए काव्य पंक्तियां देख लेते हैं। सुनहु राम जेहि शिव धनु तोरा, सहस बाहु सम सो रिपु मोरा, सो बिलगाऊ बिहाई समाजा, न त मारे जहिए सब राजा। तो इस इसमें काव्य है आपका, काव्य रस है रौद्र रस। ऑप्शन ए आपका यहाँ पे इस क्वेश्चन का राइट आंसर है। अगला देखिए, राजभाषा संबंधी संवैधानिक अनुच्छेद है। राजभाषा संबंधी संवैधानिक अनुच्छेद है तीन सौ तैंतालीस से लेकर तीन सौ इक्यावन तक। ऑप्शन ए आपका यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा। मोस्ट इंपॉर्टेंट सेलेक्टेड क्वेश्चन है गाइस, तो आप सभी लोग हमारी इस वीडियो को स्टार्टिंग से लेकर एंड तक जरूर देखिएगा और कमेंट जरूर कीजिए आपको कौन से क्वेश्चन आ रहे हैं कौन से नहीं आ रहे हैं, ये आपको पता चल जाएगा इससे। उसने कहा था कहानी के रचनाकार हैं। उसने कहा था इस कहानी के रचनाकार हैं चंद्रधर शर्मा गुलेरी। ऑप्शन ए आपका यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा। अगला देखिए, अगला क्वेश्चन है, अतीत में दबे पांव के लेखक हैं। अतीत में दबे पांव के लेखक हैं आपके ओम थानवी। ऑप्शन सी आपका यहाँ पे राइट आंसर है। अगला देखिए, शुद्ध वाक्य छांटने हैं, इसमें से कौन सा शुद्ध वाक्य है ये छांटना है, तो आपका अग-, अज्ञेय ने अनेक ग्रंथ लिखे हैं, तो ऑप्शन ए आपका यहाँ पे शुद्ध वाक्य है। अगला देखिए, देशाभिमान में प्रयुक्त संधि का नाम है। देशाभिमान में प्रयुक्त संधि का नाम है दीर्घ संधि। ऑप्शन डी आपका यहाँ पे राइट आंसर है। अगला देखिए, चौपाई के प्रत्येक चरण में मात्राएं होती है। चौपाई के प्रत्येक चरण में मात्राओं की संख्या होती है सोलह। ऑप्शन ए आपका यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा। अगला देखिए, अगला क्वेश्चन है आपका, शीतोष्ण का अर्थ है। शीतोष्ण का अर्थ होता है ठंडा और गर्म। ऑप्शन ए आपका यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा। अगला देखिए, मुहावरा किस भाषा का मूल शब्द है? मुहावरा जो है ये आपके अरबी भाषा का मूल शब्द है। ऑप्शन बी आपका यहाँ पे बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। अगला देखिए, अगला क्वेश्चन है, उद्धरण चिन्ह का प्रयोग कहाँ होता है? उद्धरण चिन्ह का प्रयोग होता है जब किसी के कथन को ज्यों का त्यों उद्धृत किया जाए। ऑप्शन बी आपका यहाँ पे बिल्कुल सही आंसर है। अगला देखिए, अगला क्वेश्चन है, जूही की कली कविता के कवि हैं। देखिए, जूही की कली इस कविता के कवि हैं निराला जी। ऑप्शन सी आपका यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा। अगला देखिए, लिंग, वचन, कारक आदि के रूप परिवर्तन वाले शब्दों को कहते हैं। देखिए, लिंग, वचन, कारक आदि कारणों के रूप में परिवर्तन वाले शब्दों को कहा जाता है विकारी शब्द। ऑप्शन ए आपका यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए, निम्नलिखित में कौन सा शब्द देशज नहीं है? देखिए, इनमें से देशज शब्द नहीं है आपका सांझ। ऑप्शन बी आपका यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा। सांझ जो है ये एक देशज शब्द नहीं है। अगला है, क्रिया की व्युत्पत्ति होती है। क्रिया की व्युत्पत्ति होती है धातु से। ऑप्शन डी आपका यहाँ पे राइट आंसर है। अगला देखिए, दो वर्णों के मेल से होने वाले परिवर्तन को कहते हैं। दो वर्णों के मेल के बाद जो भी परिवर्तन होता है उसे कहा जाता है संधि। ऑप्शन बी आपका यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा। अगला देखिए, अरविंद का पर्यायवाची है। देखिए, अरविंद का पर्यायवाची है आपका कमल। ऑप्शन बी आपका यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए, कबीर वाणी के डिटेक्टर थे, किसने कहा है? कबीर वाणी के डिटेक्टर थे, ये कहा है आपके हाजरी प्रसाद द्विवेदी जी ने। ऑप्शन डी आपका यहाँ पे करेक्ट आंसर है। अगला देखिए, व्यंजन किसके उच्चारण में विश्वास की कम मात्रा निकलती है कहलाता है? व्यंजन जिसके उच्चारण में श्वास की कम मात्रा निकलती है कहलाता है, ये कहलाता है अल्प प्राण। ऑप्शन ए आपका यहाँ पे राइट आंसर है। अगला देखिए, फिराक गोरखपुरी का मूल नाम क्या था? फिराक फिराक गोरखपुरी जो है इनका मूल नाम था रघुपति सहाय। ऑप्शन बी आपका यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा। अगला देखिए, देवनागरी लिपि का विकास हुआ। देवनागरी लिपि का विकास हुआ आपके ब्राह्मी लिपि से, ब्राह्मी लिपि से देवनागरी लिपि का विकास हुआ है। अगला देखिए, विपरीतार्थी शब्द युग्म है। विपरीतार्थी शब्द युग्म है आपका लाभ और हानि। ऑप्शन सी आपका यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा। गाइज वीडियो पसंद आ रही है तो वीडियो को लाइक जरूर कर लीजिए। देखिए चैनल पर नए हैं तो हमारे YouTube channel study with aim को ज़्यादा से ज़्यादा आपको सब्सक्राइब कर लेना है। वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करनी है अपने दोस्तों के साथ, अपने व्हाट्सअप ग्रुप्स में। आप सभी के लिए यहाँ पे स्पेशल सीरीज चलाई जा रही है तो आप इसे ज्वाइन ज़रूर करें। आपके आगामी वीडियो VPDO Exam में आपको काफ़ी हेल्प मिलेगी और इससे आपका रिवीजन भी हो जाएगा। जितना भी अभी तक आपने वीडियो VPDO के लिए तैयारी की है उसका रिवीजन आपको यहाँ पे रिवीजन आपका हो जाएगा। तो आप सभी से रिक्वेस्ट रहेगा वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा आप शेयर कीजिए अपने दोस्तों के साथ। अगला है, उत्तराखंड की द्वितीय राजभाषा है। उत्तराखंड की द्वितीय राजभाषा है संस्कृत भाषा। पहली है हिंदी और दूसरी है आपकी संस्कृत। अगला है, साहित्य में रस का आशय है। साहित्य में रस का आशय होता है, इनमें से कोई नहीं, इनमें से जो भी ऑप्शन दिए इनमें से कोई नहीं है। अगला देखिए, अगला क्वेश्चन है आपका, स्वर संधि का भेद नहीं है। स्वर संधि का भेद नहीं है, आदि संधि। ऑप्शन ए आपका यहाँ पे राइट आंसर है। अगला देखिए, भाववाचक संज्ञाएं निम्नलिखित प्रकार से बनाई जाती हैं। भाववाचक संज्ञाएं जो हैं ये बनाई जाती हैं सर्वनाम से, विशेषण से, क्रिया से, सभी से बनाई जाती है, तो उपयुक्त सभी ऑप्शन डी यहाँ पे आपका करेक्ट आंसर है। अगला देखिए, पर्यावरण शब्द किन शब्दों के योग से बना है। आज की ये वीडियो आपको कैसी लग रही है ये आप कमेंट सेक्शन में ज़रूर कमेंट करके बताइएगा। ज़्यादा से ज़्यादा लोग कमेंट ज़रूर करें। जितने व्यूवर्स भी हमारी ये वीडियो देख रहे हैं उन सभी से रिक्वेस्ट है कि आप कमेंट ज़रूर कीजिएगा आपको ये वीडियो कैसी लग रही है, कैसे क्वेश्चन के लेवल हैं आज के। अगला देखिए, पर्यावरण शब्द किन दो शब्दों के योग से बना है। पर्यावरण शब्द बना है परिधन आवरण के योग से। ऑप्शन डी आपका यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा। अगला देखिए, यह रचना महादेवी की नहीं है। यह रचना महादेवी की नहीं है, कौन सी नहीं है ये आपको बताना है। देखिए महादेवी वर्मा की रचना नहीं है उर्वशी। ऑप्शन ए आपका यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा। बाकी पथ के साथ ही स्मृति की रेखाएं और यामा जो हैं ये सारी हैं। अगला है, भारत सरकार ने शिक्षा मंत्रालय के अधीन वैज्ञानिक तथा तकनीकी शब्दावली बोर्ड की स्थापना कब की थी? मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। भारत सरकार ने शिक्षा मंत्रालय के अधीन वैज्ञानिक तथा तकनीकी शब्दावली बोर्ड की स्थापना की थी सन 1950 ईस्वी में। ऑप्शन बी आपका यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा। अगला देखिए, निम्नलिखित में दशाबोधक गुणवाची विशेषण कौन सा है? निम्नलिखित में दशाबोधक गुणवाची विशेषण है सूखा। ऑप्शन डी आपका यहाँ पे करेक्ट आंसर है। अगला देखिए, अगला क्वेश्चन है आपका, प्रारूप लेखन का अर्थ है। देखिए प्रारूप लेखन का अर्थ होता है पत्र का कच्चा रूप तैयार करना। ऑप्शन बी आपका यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा। अगला देखिए, जहाँ एक शब्द के अनेक अर्थ हो वहाँ अलंकार होता है। जहाँ एक शब्द के अनेक अर्थ होते हैं वहाँ पे आपका अलंकार हो जाता है श्लेष अलंकार। ऑप्शन डी आपका यहाँ पे करेक्ट आंसर है। अगला देखिए, अगला क्वेश्चन है, किसी काम को उत्साह और परिश्रम से करने वाला, किसी काम को उत्साह और परिश्रम से करने वाला अध्य अध्यावसायी कहलाता है, अध्यवसायी कहलाता है। ऑप्शन सी आपका यहाँ पे करेक्ट आंसर है। अगला देखिए, कौन सा शब्द संज्ञा नहीं है? इनमें से संज्ञा शब्द नहीं है आपका मोटा। ऑप्शन सी आपका यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा। अगला देखिए, अंतस्थ ध्वनियाँ है। अंतस्थ ध्वनियाँ कौन सी है ये आपको बताना है। देखिए अंतस्थ ध्वनियाँ हैं आपकी स्वर और व्यंजन के बीच की ध्वनियाँ। ऑप्शन डी आपका यहाँ पे राइट आंसर है। अगला देखिए, अगला है स्कंद गुप्त के लेखक का नाम है। स्कंद गुप्त के लेखक का नाम है जयशंकर प्रसाद। ऑप्शन डी आपका यहाँ पे राइट आंसर है। अगला देखिए, निम्नलिखित में से कौन कवि, सूफी संगीतज्ञ और इतिहासकार थे? इनमें से कवि, सूफी संगीतज्ञ और संगीतकार थे आपके अमीर खुसरो। ऑप्शन बी आपका यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा। अगला देखिए, श किसके मेल से बना है? श बना है आपके क और श के मेल से। ऑप्शन बी आपका यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा। अगला देखिए, राम वृक्ष बेनीपुरी ने किस पत्रिका का संपादन किया था? राम वृक्ष बेनीपुरी ने संपादन किया था हरिऔध की। ऑप्शन सी, सॉरी जनवाणी की। ऑप्शन सी आपका यहाँ पे करेक्ट आंसर है। जनवाणी, जनवाणी आपका यहाँ पे इस क्वेश्चन का राइट आंसर है। जनवाणी पत्रिका का इन्होंने संपादन किया था। अगला देखिए, क्या भूलूं क्या याद करूं किसकी आत्मकथा है? क्या भूलूं क्या याद करूं ये आत्मकथा है बच्चन की। ऑप्शन डी आपका यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा। अगला देखिए, ईशान शब्द इस अर्थ में भी प्रयुक्त होता है। देखिए ईशान शब्द इस अर्थ में भी प्रयुक्त होता है दीप्ति अर्थ में। ऑप्शन बी आपका यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा। अगला देखिए, अगला क्वेश्चन है आपका, संस्कृत के ऐसे शब्द जिन्हें हम ज्यों का त्यों प्रयोग में लाते हैं कहलाते हैं। संस्कृत के ऐसे शब्द जिन्हें हम ज्यों का त्यों प्रयोग में लाते हैं ये कहलाते हैं तत्सम शब्द। ऑप्शन बी आपका यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा। अगला देखिए, मैं का बहुवचन है, मैं का बहुवचन है हम। ऑप्शन सी आपका यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा। लास्ट क्वेश्चन देखिए इस वीडियो का, निम्न में से किस शब्द में योजक चिन्ह यानी हाइफन आवश्यक है? देखिए योजक चिन्ह यानी हाइफन आवश्यक है राम लक्ष्मण में। ऑप्शन डी आपका यहाँ पे करेक्ट आंसर हो जाएगा। ओके गाइस, आज की वीडियो में इतना ही। आई होप आपको वीडियो पसंद आई होगी। अगर आपको हमारी ये वीडियो पसंद आती है तो वीडियो को लाइक, शेयर एंड हमारे YouTube channel study with aim को ज़्यादा से ज़्यादा सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए अपने दोस्तों के साथ, अपने व्हाट्सअप ग्रुप्स में। मिलते हैं एक नई इंटरेस्टिंग वीडियोज़ के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद।